नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भोलेनाथ की पूजा, माँ पार्वती की पूजा शीघ्र विवाह के लिए बहुत अचूक मानी गई है, ये आप सभी जानते हैं और ये सही भी है कि भोलेनाथ की पूजा से आपके जितने भी ग्रह दोष होते हैं, जितने भी विवाह में देरी होती है, जितने भी काल सर्प दोष होता है, चाहे शनि दोष होता है, चाहे राहु दोष होता है, कोई भी दोष होता है, भोलेनाथ के पूजा से वो सारे दोष दूर होते हैं। भगवान भोलेनाथ और माँ पार्वती का जिस तरह से एक आदर्श पति पत्नी का जोड़ा है, उसी तरह से ही लड़के और लड़कियाँ पूजा करते हैं तो कामना करते हैं कि हमारा भी जोड़ा इसी तरह से बने और बनता भी है। आप विश्वास रखें, जब आप ईश्वर के आगे अपने नतमस्तक होकर पूजा करते हैं और हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं तो बिल्कुल वो प्रार्थना स्वीकार होती है। बस थोड़ा सा मन में श्रद्धा और विश्वास होना, पक्के तौर पर होना बहुत ज़रूरी है। आज का हमारा उपाय इसी पर है कि हमारे बेटे बेटियां जो विवाह को लेकर बहुत परेशान हैं, उनको इस उपाय को तीन सोमवार को अवश्य कर लेना चाहिए। आप करके देखें तीन सोमवार इस उपाय को, आप देखेंगे कि आपके जितनी भी परेशानियां हैं, विवाह के दोष है जन्म कुंडली में, जो आपको पता भी नहीं है, वो सब दूर हो जाएंगे एक साथ। आपको करना क्या है, सोमवार के दिन कोई भी सोमवार से शुरू कर लीजिएगा। अगर शुक्ल पक्ष का सोमवार हो तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा आप किसी भी सोमवार से शुरू कर सकते हैं अपने विवाह के लिए, अच्छे रिश्तों के लिए, अच्छे जीवन साथी के लिए, मन चाहे जीवन साथी के लिए, अपने प्रेम विवाह के लिए, तलाकशुदा जो है सेकंड मैरिज के लिए, विडो मैरिज वाले सभी इस उपाय को कर सकते हैं, भोलेनाथ की कृपा पा सकते हैं इस तरह से पूजा करके। बात करूंगी सबसे पहले कि क्या-क्या आपको सामग्री चाहिए, क्या-क्या आपको साधन चाहिए। उसमें आपको तीन सोमवार इस उपाय को करना है। आपके पास जो सामग्री होनी चाहिए वो होनी चाहिए। थोड़ा सा दूध, थोड़ा सा दूध से मेरा मतलब होता है कि लगभग दो चार चम्मच दूध, इससे ज़्यादा नहीं। मैं नहीं कहती कोई भी सामग्री वेस्टेज की जाए, क्योंकि भगवान तो भावना के भूखे होते हैं। आप अगर मन से भी सोच के ये आंखें बंद करके कह देते हैं कि भगवान मैंने दूध चढ़ा दिया, तो वो तो वो भी मान लेते हैं। तो आपके पास थोड़ा सा दूध होना चाहिए और उसके साथ होना चाहिए केसर। देखिए, आप सब जानते हैं कि हल्दी नहीं चढ़ती है, क्योंकि गुरु हम स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं इसलिए हल्दी नहीं चढ़ेगी भोलेनाथ को, तो केसर होना चाहिए। दो चार चाहे तार हों, दो ही तार हों, लेकिन केसर हो आपके पास। थोड़े से हों फूल, कोई भी हो फूल भगवान को चढ़ने वाले।
गुलाब के हो सकते हैं, गेंदे के हो सकते हैं, कोई भी फूल हो आपके पास वो आप ले लें साथ में। और इसके साथ ही आप लें बेलपत्र, जो कि आपके पास चाहे एक ही बेलपत्र हो आपके पास या दो हो तो बहुत अच्छा है। वैसे एक बात कहूँ आपसे कि कभी भी अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए और विशेष तौर से जब विवाह शादी की मनोकामना की पूर्ति हो ना, तो जब भगवान आपका जोड़ा बनाने जा रहे हैं तो कोई भी चीज़ सिंगल मत चढ़ाइएगा कभी भी। फूल हो तो दो, अगर आपके पास कोई और चीज़ भी, अगरबत्ती भी लगाइए तो जोड़े में लगा दीजिए, दो अगरबत्ती लगा लीजिए। तो एक सिंगल चीज़ ईश्वर को चढ़ाने वाली मत चढ़ाइए। बेलपत्र भी हो तो कम से कम एक जोड़ा हो, यानी कि तीन का जो एक होता है वो उस तरह के दो हों आपके पास, और दो ही चाहे केसर के तार डाल लीजिए, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिए कि जो चीज़ें जोड़े में चढ़ सकती हों उनको जोड़े में ही चढ़ाइए आप। तो दो बेलपत्र आप ले, बिल्वपत्र ले लीजिएगा अपने साथ, और ये सामग्री लेके आपको मंदिर जाना है। ये मंदिर का उपाय है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। मंदिर में जाके सबसे पहले भोलेनाथ की पूजा करने से पहले आपके पास होने चाहिए, सॉरी आपको बताना भूल गई कि घर से जाते हुए इतनी सामग्री के साथ आपके पास एक दीपक होना चाहिए देसी घी का, और उसमें लगी होनी चाहिए बत्ती, माचिस। इसके साथ ही आपके पास कलर होने चाहिए रंगोली वाले। आप रंगोली वाले कलर सभी जानते हैं सब लोग कि रंगोली जिनसे बनाई जाती है वो कलर आपके पास होने चाहिए। पांच प्रकार के, पांच प्रकार के कलर आप देख लीजिए, बहुत आसानी से बन जाते हैं। लाल, पीला, हरा और इसके साथ ही नीला भी हो सकता है, इसके साथ ही गुलाबी भी हो सकता है। इस तरह से पांच कलर कोई भी, वो आपकी इच्छा पर निर्भर है, जो आपको पांच मिले वो पांच कलर आप ले लीजिएगा। ये लेके आप भोलेनाथ के मंदिर जाइएगा। भोलेनाथ के मंदिर जाके सबसे पहले आपको ये जो सामग्री है उस सामग्री को बाद में आपको ईश्वर को अर्पित करना है, भोलेनाथ को। सबसे पहले आपको भोलेनाथ का जो शिवलिंग बना हुआ है वहाँ पर उनके सामने एक बहुत छोटा सा, छोटी सी एक गोल आकृति में रंगोली बनानी है पांच कलर से। छोटी सी गोल आकृति में रंगोली बनानी है भोलेनाथ के शिवलिंग के सामने एकदम। आकृति बनाने के बाद पांचों रंग से बनानी है, पांच रंग की बनानी है। आपको पत्तियां आती हो तो आप गोल चक्कर लगा के उसमें पांचों की पांच पत्तियां बना दीजिए, वो भी एक गोल रंगोली हो जाएगी। और उसके बीच में एक दीपक रखें जो आप लेके गए हैं वो रखें, वो आपकी मनोकामना पूर्ति का दीपक है, मनोकामना पूर्ति की आपकी रंगोली है ये भोलेनाथ के सामने बनाते हुए। अब आप भोलेनाथ को जल अर्पित करें, फिर उस दूध में थोड़ा से केसर के दो पत्ते डाल के और फूल जो आप लेके गए हैं वो फूल आप दूध में ही डालेंगे, अलग से नहीं चढ़ाना है आपको। दूध में वो दोनों फूल डालने हैं और केसर भी डालना है। अब उस दूध को चढ़ाइए, फूल वाले दूध को चढ़ाइए, भोलेनाथ को अर्पित करें। अर्पित करने के बाद ऊपर से थोड़ा सा प्लेन वाटर यानी कि जल थोड़ा सा और अर्पित कर दें। और अब जो आपने रंगोली बनाई है, उस रंगोली पर जो दीपक बीच सेंटर में जो बीचों बीच आपने दीपक रखा हुआ है, उसको प्रज्वलित करें भोलेनाथ के आगे। आप जब बिलो पत्थर अर्पित कर रहे हैं भोलेनाथ को और वो जो दूध अर्पित कर रहे हैं फूल वाला और केसर वाला, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय आप लगातार करें। लगातार आपका जप चलना चाहिए, मन ही मन चले चाहे चाहे आप बोल के करें, लेकिन ये अब उपाय आप करें। उसके साथ ही जब रंगोली वाला दीपक आप प्रज्वलित कर दें, अब आपको मनोकामना पूर्ति के लिए भोलेनाथ के आगे प्रार्थना करनी है। और प्रार्थना करने के बाद <clears throat> आपको वहाँ अपनी विनती प्रार्थना करनी है कि हमारे विवाह के शीघ्र से शीघ्र योग बने और जल्द से जल्द अगर अच्छा जीवन साथी आप चाहते हैं कि रिश्ता आ ही नहीं रहा है तो वो मनोकामना पूर्ति करें। कई बार बच्चे लिखते हैं कि डेट नहीं फिक्स हो रही है तो वो मनोकामना पूर्ति के लिए बोलें। अगर आपको कोई पसंद है, आप चाहते हैं कि फ़लाँ से मेरी शादी हो जाए तो वो मनोकामना पूर्ति के लिए आप बोलें। तो बीच सेंटर में दीपक जलाने के बाद रंगोली के और आप तब मनोकामना पूर्ति के लिए वो वहाँ पर प्रार्थना करें। और अगर आपसे हो सके तो 108 बार भोलेनाथ का ओम नमः शिवाय जप ज़रूर कर लें वहाँ मंदिर में बैठ के। और इस तरह से ये तीन सोमवार को उपाय करें, आप देखेंगे कि आपके जितने भी ग्रह दोष हैं सब दूर हो जाएंगे और भोलेनाथ आपकी शीघ्र मनोकामना पूर्ण करेंगे, शीघ्र आपके विवाह के सुंदर योग बनेंगे योग्य जीवन साथी के। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियो लगातार मिलते रहें। मैं मिलती हूँ किसी अगले वीडियो में। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। Thanks for watching.